Hello everyone, welcome to my channel. आज के इस वीडियो में मैं आपको लेडीज़ कोट की कटिंग बताऊंगी। तो इसके लिए मैंने ढाई मीटर वुलन फैब्रिक लिया है और ढाई मीटर कॉटन का कपड़ा लिया है अस्तर के लिए। और हो सके तो कोट बनाने के लिए कोई मोटा यानी कि थिक कपड़ा ही आप यूज़ करें, पतले कपड़े से फिनिशिंग अच्छी नहीं आएगी।
तो यहाँ पर मैंने कपड़ा लिया है और इसकी इसकी लंबाई है ढाई मीटर की और ये विड्थ है यानी कि कपड़े का अर्ज है फोर्टी फोर इंच का। और मैंने इसको विड्थ वाइज बिल्कुल सेंटर से इस तरह से फोल्ड किया। देखिए सिंपल दो फोल्ड में रखा हुआ है, यहाँ से ओपन वाली साइड और यहाँ से फोल्डेड वाली साइड है। तो अर्ज में मैंने इसको फोल्ड किया और ये ओपन वाली साइड मैंने अपनी तरफ को रखी हुई है। अब यहाँ ऊपर से हमें सबसे पहले आधा इंच पे एक निशान लगाना है और इसको स्ट्रेट कर देना है, ये मार्जिन है तो ये मैंने सीधा कर दिया। अब यहाँ से नीचे को हमें कोट की लंबाई के लिए निशान लगाना है। तो जितनी भी आपको रेडी लेंथ चाहिए उससे दो इंच आप ज़्यादा लीजिए। जैसे मुझे थर्टी फोर इंच की लेंथ चाहिए तो मैं दो इंच बढ़ा के यानी कि थर्टी सिक्स इंच पे यहाँ पे निशान लगा रही हूँ और इस लाइन को भी अब हमें यहाँ पे स्ट्रेट कर देना है। तो देखिए मैंने इसको भी सीधा कर दिया है। अब थोड़ा सा नज़दीक से कर देती हूँ मैं। इसके बाद ये जो ओपन वाली साइड है यहाँ से हम मार्किंग को स्टार्ट करेंगे, लेकिन यहाँ पे कपड़ा थोड़ा सा टेढ़ा मेढ़ा है तो इसको मैं कट करके यहाँ पे बराबर कर ले रही हूँ। अब इसके बाद यहाँ ओपन वाली साइड से अंदर की तरफ को हमें यहाँ पर साढ़े तीन इंच पे एक निशान लगाना है और नीचे की तरफ को भी हम साढ़े तीन इंच पे निशान लगाएंगे और इसको पूरे को स्ट्रेट लाइन से हमें ज्वाइन कर देना है। तो ये मैंने सीधा कर दिया है। अब जो भी मार्किंग होगी वो इस लाइन से अंदर की तरफ को होगी, ये साढ़े तीन इंच का मार्जिन हम इंक्लूड नहीं करेंगे। तो यहाँ से मैं इस शोल्डर के लिए निशान लगा रही हूँ। तो जितना भी आप नॉर्मली अपना शोल्डर रखते हैं उससे एक इंच ज़्यादा हमें यहाँ पे लेना है। तो मैं साढ़े छः इंच का शोल्डर रखती हूँ, तो मैंने इसलिए साढ़े सात इंच यानी कि एक इंच बढ़ा के यहाँ पे लिया है। अब इस पॉइंट से नीचे की तरफ को हमें एक इंच यानी कि वन इंच पे एक निशान लगाना है पहले, और उसके बाद हम यहाँ से नेक विड्थ के लिए निशान लगा लेंगे। तो गले की चौड़ाई जो है वो मैं तीन इंच की रख रही हूँ, तो इसलिए यहाँ पे तीन इंच पे निशान लगाया। अब इस पॉइंट को हमें यहाँ इस पहले पॉइंट पे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है टेढ़े में इस तरह से। तो ये हमारा शोल्डर स्लोप बन गया है। अब यहाँ से नीचे की तरफ को हम आर्म होल के लिए निशान लगाएंगे। तो जितना हमने यहाँ पर शोल्डर का मेजरमेंट लिया है उतना ही हम यहाँ पे आर्म होल के लिए भी लेंगे। तो साढ़े सात इंच पे मैं आर्म होल के लिए भी निशान लगा रही हूँ और इसको हमें ऊपर स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। अब यहाँ पर हमें बस्ट के लिए निशान लगाना है। निशान हम इस लाइन से अंदर की तरफ को लगाएंगे। तो जितना भी आपका बस्ट साइज़ है आप उसको चार से डिवाइड करें और उसमें डेढ़ इंच यानी कि वन पॉइंट फाइव इंच की एक्स्ट्रा लूजिंग ऐड करें, क्योंकि कोट थोड़ा सा लूज़ होता है। साथ ही साथ एक इंच का मार्जिन हमें और ऐड करना है, क्योंकि यहाँ पे प्रिंसेस कट कट होगा और फिर उसको ज्वाइन करेंगे तो हमें आधा आधा इंच का दोनों तरफ से मार्जिन चाहिए होगा।
इसके लिए टोटल मैंने एक इंच बढ़ाया। तो मेरे मेजरमेंट में बस्ट है थर्टी फोर इंच का, तो उसको मैंने चार से डिवाइड किया और उसमें डेढ़ इंच लूजिंग ऐड करी, प्लस एक इंच का मार्जिन और ऐड किया जो प्रिंसेस कट है उसके लिए, तो टोटल आया ग्यारह इंच। तो इसलिए मैंने बस्ट में यहाँ पे ग्यारह इंच पे निशान लगाया। अब हमें इसको आर्म होल वाले पॉइंट पे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। अब कमर के लिए निशान लगाना है, तो कमर का निशान हमारा यहाँ शोल्डर से 14 से 15 इंच करीब नीचे पे आता है, तो मैं यहाँ पर 14.5 इंच पे निशान लगा रही हूँ। यहाँ पे हम कमर के लिए निशान लगा लेंगे। तो जितनी भी आपकी कमर है आप उसको चार से डिवाइड करें और डेढ़ इंच के उसमें लूजिंग ऐड करें। साथ ही साथ एक इंच का मार्जिन हमें और चाहिए प्रिंसेस कट के लिए। तो मेरे मेजरमेंट में कमर है तीस इंच की, तो उसको चार से डिवाइड किया और डेढ़ इंच की लूजिंग ऐड करी, साथ ही साथ एक इंच प्रिंसेस कट के लिए ऐड किया, तो आया दस इंच। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर दस इंच पे निशान लगाया। अब इस पॉइंट को हमें यहाँ पे बस्ट वाले पे स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। अब इसके बाद यहाँ नीचे घेर के हिस्से पे निशान लगाएंगे, तो ये लाइन से बाहर की तरफ को हमें थर्टीन से फोर्टीन इंच जितना भी आपको घेर चाहिए उतने पे आप निशान लगा लीजिए। तो मैंने फोर्टीन इंच पे निशान लगाया। अब इसको हमें कमर वाले पॉइंट पे स्ट्रेट लाइन से यहाँ पे ज्वाइन कर देना है। अब यहाँ नीचे से हमें ऊपर की तरफ को दो इंच पे एक निशान लगाना है और इसको हल्का सा घुमाव दे देना है ताकि कॉर्नर्स ना निकले। अब इसके बाद यहाँ पे हमें अपना आर्म होल कर्व बनाना है, तो आधा इंच का डीप करते हुए मैं यहाँ पे फ्रंट का आर्म होल कर्व बना रही हूँ। अब ये जो हमारे कमर वाला हिस्सा है, यहाँ पर इस लाइन से अंदर की तरफ को हमें साढ़े चार इंच यानी कि फोर पॉइंट फाइव इंच पे निशान लगाना है। सेम फोर पॉइंट फाइव इंच पे नीचे की तरफ पे भी हम निशान लगाएंगे और इन दोनों पॉइंट्स को हमें स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है। तो ये मैंने ज्वाइन कर दिया। अब इसको हमें यहाँ पे आर्म होल कर्व के ऊपर वाले हिस्से पे देखिए, यहाँ पर सेंटर पे करीब पे इस तरह से हमें हल्का सा घुमाव देते हुए इसको ज्वाइन कर लेना है। तो ये यहाँ पे हमारा प्रिंसेस कट का शेप बन गया है। अब नेक की डीपनेस के लिए निशान लगाना है फ्रंट नेक की। तो यहाँ पर मैं नीचे की तरफ पे तीन इंच पे एक निशान लगा रही हूँ और इसको हल्का सा घुमाव देते हुए हमें नेक विड्थ वाले पॉइंट पे ज्वाइन कर देना है। और ये जो साढ़े तीन इंच का मार्जिन है यहाँ पर हम इसको सीधा कर देंगे इस तरह से। और यहाँ पे साइड में एक इंच यानी कि वन इंच का हमें मार्जिन ले लेना है और इसको भी ज्वाइन कर देना है। अब यहाँ पे शोल्डर में मैं आधा इंच का मार्जिन ले रही हूँ। मार्किंग कंप्लीट हो चुकी है। अब सेम मार्किंग के ऊपर ही हमें इसकी कटिंग भी कर लेनी है। अब ये जो प्रिंसेस कट है इसकी भी हमें कटिंग कर लेनी है।
तो ये फ्रंट पार्ट की कटिंग पूरी हो चुकी है। अब हमें बैक पार्ट की कटिंग करनी है, लेकिन उसके लिए हमें फ्रंट पार्ट की ज़रूरत होगी। तो मैं क्या कर रही हूँ, ये जो प्रिंसेस कट है यहाँ पर इसको इस तरह से मिलाते हुए रख रही हूँ और आधा आधा इंच की दूरी पे यहाँ पर मैं पिन से इसको अटैच कर ले रही हूँ दोनों पार्ट्स को। तो ये देखिए मैंने इसको पिन से अटैच कर लिया है। अभी जो लाइन हमने खींची थी साढ़े तीन इंच वाली, इसको भी इतने तक के कपड़े को भी हमें पीछे की तरफ को फोल्ड कर देना है और इसको भी पिन से अटैच कर लेना है। अब मैं यहाँ पे बैक वाले पार्ट की कटिंग करूँगी तो उसके लिए कपड़ा लिया है और ओपन वाली साइड मैंने अपनी तरफ को रखी हुई है और यहाँ से फोल्डेड वाली साइड है। अब यहाँ ये जो ओपन वाली साइड है यहाँ से अंदर की तरफ को हमें पॉइंट सेवन फाइव इंच यानी कि पौना इंच पे निशान लगाना है और इसको भी हमें सीधा यहाँ पे ज्वाइन कर देना है। इसके बाद अब मैं फ्रंट वाला पार्ट ले रही हूँ और ये जो हमने अभी यहाँ पे लाइन खींची है यहाँ से मिलाते हुए मैं इस तरह से इसको रख रही हूँ फ्रंट पार्ट को। और उसके बाद यहाँ पे जो नेक लाइन है इसको मैं इस तरह से सीधा कर देती हूँ, देखिए इस तरह से। अब ये जो शोल्डर वाला हिस्सा है यहाँ से ऊपर की तरफ को हमें एक इंच यानी कि वन इंच पे निशान लगाना है और इसको अब हमें बाहर की तरफ को सीधा ज्वाइन कर देना है। अब यहाँ पर आधा इंच का हमें बैक नेक की डीपनेस रखनी है और इसको नेक विड्थ वाले पॉइंट पर हल्का सा घुमाव देते हुए ज्वाइन कर देना है। इसके बाद यहाँ पर अब हम बैक का आर्म होल कर्व बनाएंगे, तो उसके लिए हमें यहाँ पर इस तरह से मैं नीचे को यहाँ पे इसको सीधा कर रही हूँ। अब यहाँ पर हमें अपने बैक वाले पार्ट का आर्म होल कर्व बना लेना है। तो फ्रंट का आर्म होल आधा इंच का डीप है तो बैक वाले को हम इस तरह से सीधा करके ही निशान लगाएंगे। तो ये मैंने निशान लगा और बाकी का सेम मार्किंग के ऊपर ही हमें जितना भी हमारा फ्रंट पार्ट था उतने पे ही हम निशान लगा लेंगे। और अब मैं फ्रंट पार्ट हटा रही हूँ, इसके बाद सेम मार्किंग के ऊपर ही हमें इसकी कटिंग भी कर लेनी है। तो ये हमारे यहाँ पे बैक वाले पार्ट की भी कटिंग पूरी हो चुकी है और दो पार्ट्स इस तरह से बन के तैयार हैं। अब हमें स्लीव्स की कटिंग करनी है। तो स्लीव्स के लिए मैंने बचा हुआ कपड़ा यहाँ पर लिया है और इसको देखिए इस तरह से पहले लेंथ वाइज फोल्ड किया है मैंने और अब इसको हम एक बार विड्थ वाइज भी इस तरह से फोल्ड कर देंगे यानी कि अर्ज में। अब हमें स्लीव्स की लेंथ के लिए निशान लगाना है। तो जितनी भी आपको स्लीव की लंबाई चाहिए उससे आप ढाई इंच बढ़ा के लीजिए, क्योंकि आधा इंच का ऊपर सिलाई मार्जिन जाएगा और दो इंच का नीचे डबल फोल्ड हो जाएगा। तो मेरे को अट्ठारह इंच की लेंथ चाहिए तो मैं इसे ढाई इंच बढ़ा के ले रही हूँ, तो साढ़े बीस इंच पे मैंने निशान लगाया और इसको सीधा कर दिया। अब यहाँ फोल्डेड वाली साइड से अंदर को हमें स्लीव के विड्थ के लिए निशान लगाना है। तो जब हम फ्रंट पार्ट की कटिंग कर रहे थे उस समय आपने जितना भी आर्म होल की लंबाई ली थी उससे एक इंच बढ़ा के हमें यहाँ पे लेना है। मैंने साढ़े सात इंच आर्म होल लिया था तो एक इंच एक्स्ट्रा यानी कि साढ़े आठ इंच पे मैंने यहाँ पे निशान लगा रही हूँ।
अब इस पॉइंट से नीचे की तरफ को हमें तीन इंच पे एक निशान लगाना है और इस पॉइंट को फोल्डेड वाली साइड में हल्का सा घुमाव देते हुए बैक का आर्म होल कर्व बनाना है और आधा इंच का डीप करते हुए नीचे की तरफ को हमें फ्रंट का आर्म होल कर्व भी बना लेना है। अब यहाँ नीचे पे हमें स्लीव की मोहरी के लिए निशान लगाना है, तो पाँच इंच पे मैं इसके लिए निशान लगा रही हूँ और इसको हमें ऊपर स्ट्रेट लाइन से ज्वाइन कर देना है और साइड में एक इंच का सिलाई मार्जिन ले लेना है, जितना हमने फ्रंट और बैक पार्ट में लिया था उतना ही। तो मैंने निशान लगाया। अब सेम मार्किंग के ऊपर ही हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। अब इसको मैं ओपन करके रख रही हूँ और इसको ओपन करने के बाद हमें इसका जो फ्रंट का आर्म होल कर्व है उसकी भी कटिंग कर लेनी है। तो यहाँ पर ये स्लीव की कटिंग हो गई है। अब मैं अस्तर की कटिंग करूँगी, तो उसके लिए पहले मैं फ्रंट वाला पार्ट ले रही हूँ और ये जो प्रिंसेस कट है मैंने इसको पिन से ज्वाइन किया, इसको मैं ऐसे ही रहने दे रही हूँ। आप चाहो तो यहाँ पर पहले सिलाई लगा सकते हो, फिर उसके बाद अस्तर की कटिंग कर सकते हो। तो अब मैं यहाँ जो मार्जिन वाला हिस्सा है इसकी पिन मैंने हटा के ओपन कर दिया है। अब साइड से थोड़ा सा बचा हुआ कपड़ा मैं यहाँ पे ले रही हूँ और इसको फैलाते हुए हम यहाँ पे रखेंगे और इसके ऊपर हम फ्रंट वाला पार्ट रखेंगे। तो कोने से मिलाते हुए रखना है ओपन वाली साइड से और अच्छे से इसको मिलाते हुए आप रख दीजिए। उसके बाद हमें क्या करना है, इसकी जो नेक लाइन है यहाँ पे इसको ट्रेस कर लेना है और शोल्डर वाले हिस्से को भी हम इस तरह से ट्रेस कर लेंगे। और शोल्डर की जो चौड़ाई हम इस कपड़े में रखेंगे वो ढाई इंच की रखनी है। तो ढाई इंच पे निशान लगाया और ये जो फोल्डेड वाली साइड है यहाँ से अंदर को हमें पाँच पाँच इंच पे नीचे तक इस तरह से निशान लगाना है और इसको सीधा ज्वाइन कर लेना है और उसके बाद हल्का सा घुमाव देते हुए हमें इसको शोल्डर वाले पे ज्वाइन कर देना है। और ये मार्किंग हो गई। अब सेम मार्किंग के ऊपर ही हमें इसकी कटिंग कर लेनी है। तो ये नेकलाइन की कटिंग भी मैं यहाँ पे कर ले रही हूँ और फोल्डेड वाली साइड है इसको कट करके ओपन कर लेना है। इसके बाद यहाँ पे देखिए हमारे यहाँ पे दो पार्ट्स बन के तैयार हो गए हैं। अब इसके साइड वाले हिस्से की हमें कटिंग करनी है, तो उसके लिए जो भी आपका अस्तर का कपड़ा है वो लीजिए। और अस्तर के कपड़े को मैंने सिंपल दो पार्ट्स में रखा हुआ है और ये कपड़े की लंबाई है और ये कपड़े का अर्ज है। यहाँ से फोल्डेड वाली साइड है, ओपन वाली साइड मेरी तरफ को है। अब इसके ऊपर हमें अपना फ्रंट वाला पार्ट लेना है और इसका जो मार्जिन वाला हिस्सा फ्रंट का उतने तक के कपड़े को फोल्ड करके हमें कोने से मिलाते हुए रखना है और पूरा जैसा भी हमारा फ्रंट वाला पार्ट आया हुआ है इसको हमें पूरे को ट्रेस कर लेना है नीचे तक। अब बस यहाँ पे एक चीज़ का ध्यान देना है, जो फ्रंट वाले पार्ट के अस्तर की लंबाई होगी वो हमारे मेन कपड़े से दो इंच कम होगी। तो इस तरह से मैंने ऊपर को दो दो इंच पे निशान लगाया और इसकी लंबाई को मेन कपड़े से कम कर लिया है। हमने जो अभी पार्ट कट किया था उसको अब हमें लेना है और ये जो नेकलाइन है इससे नेकलाइन से मिलाते हुए हम इसको रखेंगे और जितना भी कपड़ा बाहर की तरफ को आएगा उसको बाहर को करके रख देना है इस तरह से। बस ध्यान रहे नेकलाइन से नेकलाइन मिली हुई होनी चाहिए और एक्स्ट्रा कपड़ा बाहर को होना चाहिए। अब ये जो राउंड वाली साइड है इसको हमें मार्क कर लेना है यहाँ पर और अब इसके में आधा इंच का मार्जिन लेते हुए हमें इसकी कटिंग कर लेनी है और साइड में और बॉटम वाले पार्ट में भी हम मार्किंग के ऊपर इसकी कटिंग कर लेंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं साइड वाला पार्ट हमारा यहाँ पे इस तरह से ज्वाइन होगा। आधा कपड़ा हमारा मेन फैब्रिक का होगा और आधा अस्तर का होगा। ये फ्रंट वाले हिस्से की कटिंग हुई है। अब हमें बैक वाले पार्ट के लिए अस्तर कट करना है, तो उसके लिए मैं यहाँ पे बचा हुआ कपड़ा ले रही हूँ और इसको भी सिंपल दो पार्ट्स में मैंने रखा हुआ है। अब हमें अपना मेन फैब्रिक लेना है बैक वाले पार्ट का और उसको कोने से मिलाते हुए रखना है। जितना भी अनइवन फैब्रिक है उसको ट्रिम करके बराबर कर लीजिए। और फिर हमें यहाँ पे इसकी neck line, shoulder, arm hole और साइड में ट्रेस कर लेना है। और बस इसकी लेंथ हमें थोड़ी सी कम करनी है, तो इसकी लेंथ हम दो इंच करीब यहाँ पर कम करेंगे और इसको भी अब हमें मिला लेना है। मेन फैब्रिक से लेंथ दो इंच कम होनी है अस्तर की। इसके बाद सेम मार्किंग के ऊपर ही हमें इसकी कटिंग भी कर लेनी है। तो मैंने कटिंग यहाँ पे कर ली है। यहाँ पर ध्यान रहे कि हमें अस्तर वाला कपड़ा आधा इंच का ज़्यादा करके कट करना है ताकि हमारा फिटिंग अच्छी आए। अब मैं स्लीव्स के लिए कटिंग करूँगी। तो जैसे हमने मेन कपड़े में कट किया वैसे ही हमें इसको भी कट करना है। तो चार पार्ट्स में कपड़ा रखा हुआ है और इसको पहले हम सेम इसी तरह से ट्रेस कर लेंगे। बस इसकी भी हमें लेंथ को दो इंच का करीब कम करना है और फिर सेम मार्किंग के ऊपर इसकी कटिंग कर लेनी है। तो ये मैंने देखिए यहाँ पे इसकी कटिंग कर ली है और अब इसको ओपन करके रखना है और ओपन करने के बाद हमें इसका फ्रंट आर्म होल कर्व भी कट कर लेना है जैसे हमने मेन फैब्रिक में कट किया था।
तो स्लीव की कटिंग भी हो गई है और इसका जो स्टिचिंग का पार्ट है वो मैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में अपलोड करूँगी। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.